आप देख रहे हैं News Tv India.
वैसे तो देश में भगवान श्री गणेश के कई विशाल मंदिर हैं, लेकिन गुजरात में अहमदाबाद से 25 किलोमीटर दूर मेहमदाबाद शहर में वार्तक नदी के किनारे विशाल गणेश को देश का सबसे बड़ा गणेश मंदिर कहा जाता है। यहाँ मुंबई के सिद्धिविनायक मंदिर से लाई गई ज्योत की स्थापना की गई है, इसलिए इस मंदिर का नाम भी सिद्धिविनायक ही रखा गया है। देश ही नहीं विदेश से भी भक्तजन यहाँ दर्शनों के लिए आते हैं। गणतंत्र दिवस के अवसर पर सिद्धिविनायक की मूर्ति को तिरंगे के तीन रंगों के रूप में सजाई गई। वहीं मूर्ति के सिर पर पगड़ी भी तिरंगे की आकृति में ही बनाई हुई है। वहीं विशाल मंदिर के आगे इक्यावन फीट का तिरंगा लहराया गया, जो दूर से देखने पर बहुत ही सुंदर नजारा देखने को मिला। 6 लाख स्क्वायर फीट में बना ये मंदिर या विशाल मंदिर अपने अद्भुत स्थापन के लिए बहुत प्रसिद्ध है। यह मंदिर 6 लाख वर्ग, अ, फीट के विशाल क्षेत्र में भगवान गणेश की प्रतिमा की विशाल प्रतिकृति के रूप में बनाया गया है। यह मंदिर 120 फीट लंबा, 71 फीट ऊंचा और 80 फीट चौड़ा है। यह ऑस्ट्रेलियन टेक्नोलॉजी का उपयोग कर अलौकिक डिजाइन तैयार की गई है और डिजाइन के लिए रिविट सॉफ्टवेयर का उपयोग किया गया है। सिद्धिविनायक मंदिर गणपति जी की आकृति वाला देश का सबसे विशाल मंदिर है। इस विशाल मंदिर की ऊंचाई 71 फीट से अधिक है। मंदिर के चौथे माले पर मुंबई के सिद्धिविनायक गणपति की हूबहू मूर्ति की स्थापना की गई है। जमीन से 20 फीट ऊपर बना ये मंदिर। इस मंदिर में विश्व के अन्य 10 देशों में स्थापित गणेश जी की प्रतिकृतियों को दर्शाया गया है। यहाँ के दूसरे माले पर भजन कीर्तन करने वाले सुविधा के साथ सत्संग हॉल भी हैं। गणपति के आकार का यह मंदिर जमीन से 20 फीट ऊंचाई पर निर्मित है, जिसमें भगवान श्री गणेश की मूर्ति की स्थापना जमीन से 56 फीट की ऊंचाई पर की गई है। हर साल गणेश चतुर्थी के इस दिन मंदिरों में हजार भक्तजन भगवान के दर्शन के लिए उपस्थित होते हैं। भगवान गणेश से मन्नत मांगने के लिए देश के विभिन्न जगह से श्रद्धालु यहाँ आते हैं। यहाँ आरती तथा पूजा का आयोजन भी किया जाता है। भगवान गणेश उनके प्रिय लड्डुओं का भोग लगाया जाता है। कई एकड़ में फैले सिद्धिविनायक मंदिर परिसर में आमजन के लिए सभी सुविधाएं उपलब्ध हैं। बच्चों के लिए पार्क की सुविधा, झूले की सुविधा, रहने एवं खाने की तमाम सुविधाएं इस मंदिर परिसर में उपलब्ध हैं। सुरेश चंद्र मेघवंशी की खास रिपोर्ट Bhilwara से। ताज़ा न्यूज अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें।
News TV India पर।